Hello students, how are you? कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing well. So let us start new chapter, class 6 science, and the chapter is changes around us. हमारे चारों तरफ जो चीज़ों में चेंजेस होते हैं उनको स्टडी करेंगे हम। ओके स्टूडेंट्स, चेंजेस, चेंजेस क्या होते हैं? चेंजेस में भी there is a change, किसी चीज़ का शेप का चेंज हो जाना, प्रॉपर्टीज़ का चेंज हो जाना, these all things are changes. क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं इसके? बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे डेली लाइफ में अवेलेबल हैं, ठीक है। We can take an example. अगर uh, हम मैं इस शर्ट की बात करूं, इस क्लॉथ की बात करूं, सबसे पहले क्या था, ये एक सीड uh, था, सीड से कॉटन ग्रो हुआ क्रॉप की फॉर्म में, उस कॉटन से फिर पहले थ्रेड बना, थ्रेड से फिर उसके बाद क्लॉथ बना, ठीक है। हमने स्टडी किया था ना फाइबर टू फैब्रिक में, तो ये भी एक चेंज है ना। चेंज की बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर if I am talking about this marker, तो ये मार्कर एज इट इज़ थोड़ी था, पहले कुछ प्लास्टिक होगा पाउडर फॉर्म में या प्लास्टिक सिंथेसाइज किया गया होगा, देन आफ्टर उसको कास्ट किया गया इस फॉर्म में पर्टिकुलरली, फिर इसके ऊपर ये रैपर लगाया गया, इसके अंदर जो एक फॉर्म होता है इंक, इंक के लिए वो इसमें पे फिट किया गया, and then after it taken the shape of a marker, ठीक है। तो ये क्या था, प्लास्टिक की एक जर्नी है, उसमें इसने ये बन गया, मार्कर बन गया। ऐसे बहुत सी चीज़ें होती हैं जो आ, हमारे आ, चारों तरफ ऐसी चीज़ें अवेलेबल हैं जिनमें चेंजेस आते हैं। Then what we are going to study in this chapter, we are basically going to study in this chapter those changes are reversible और नॉट. ओके, कि अगर मैंने बात की कि ये अगर जहाँ से भी ये प्लास्टिक बनना स्टार्ट हुआ, क्या ये वापस उसी फॉर्म में जा सकता है? ये हो सकता है आपके लिए थोड़ा सा एक टफ एग्जाम्पल हो। हम एक ईजियर वन कंसिडर करते हैं। लेट्स से कि हमने एक प्लांट को ग्रो होते देखा, एंड प्लांट जो है वो ग्रो होते हैं पर्टिकुलर सीजन्स में, रेनी सीजन्स में। देन आफ्टर उसके बाद जैसे ऑटम आता है तो ग्रीन लीव्स जो होती हैं वो ड्राई हो जाती हैं, उनके कलर जो होते हैं ग्रीन से वापस येलोइश हो जाते हैं, डल हो जाते हैं, और कुछ लीव्स होती हैं जो ड्राई होके फॉल ऑफ हो जाती हैं, पेड़ से गिरने लगती हैं, ठीक है। तो क्या वो लीव्स वापस ग्रीन करके और उस पेड़ पे चिपका सकते हैं? नो। चेंजेस क्या आया? पहले एक सीड से एक प्लांट बना, प्लांट से ट्री बना, ट्री की जो लीव्स थी वो ब्रांचेस पे जो लीव्स थी वो ग्रीन हुई, एंड ग्रीन होने के बाद जब वो ड्राई हुई और ड्राई होके पेड़ से फॉल ऑफ कर गई, गिर गई ट्री से, तो वो वापस हम उस पर नहीं लगा सकते। So these kind of changes जो हम वापस नहीं कर सकते हैं, in the change in particular the change in which we can't back the thing, ठीक है, हम चीज़ जो भी हम ऑब्जेक्ट है उसको वापस गेट बैक नहीं कर सकते, ठीक है, तो उस तरीके का चेंज होता है इरिवर्सिबल। और जिससे हम वापस वही चीज़ बना सकते हैं जो पहले थी वो होता है रिवर्सिबल। आपकी बुक में बहुत अच्छे और बहुत इजी इजी एग्जाम्पल दिए हुए हैं, अगर आप एक चैप्टर को एक बार रीडिंग करोगे आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे वो जितने आपकी बुक में एग्जाम्पल हैं I am trying to explain maximum, कोई एक आधा रह जाए तो आप कॉल करके पूछ सकते हो जो आपको समझ नहीं आए, ठीक है। Let us start. मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि चेंजेस कौन-कौन से होते हैं, reversible and irreversible. Reversible are those in which we get back the thing after changing once, and irreversible in which we can't get back the thing as we have in earlier stage before change. So that kind of change is irreversible. आपकी बुक में रिवर्सिबल वर्ड तो दिया हुआ है, इरिवर्सिबल वर्ड, वर्ड जो है वो यूज नहीं किया। ये सीनियर क्लासेस में आता है, आप अभी पढ़ लीजिए, ठीक है, irreversible. Okay, uh, let us start. जैसे एक एग्जांपल आपकी बुक में है बैलून के बारे में कि बैलून जो है उसको, उसमें जब हम एयर ब्लो करते हैं then it started to, uh, it started to blow on, जैसे वो फूलना शुरू करता है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम उसमें एयर ब्लो करते हैं एंड आफ्टर that अगर हम उसकी एयर को रिलीज कर दें वापस तो क्या होगा, वापस जो वो अपनी शेप में आ जाएगा, ठीक है, वापस वो अपनी शेप में आ जाएगा। पहले जैसे ही हमने उसमें एयर ब्लो की, uh, while blowing air in a balloon, तो क्या करेगा, उसके साइज में चेंज आ जाएगा। और जैसे ही उससे वापस एयर को हम रिलीज कर दें, पहले हमने क्या किया, एयर उसके अंदर फिल की, तो उससे क्या होगा, उसका साइज इंक्रीज करने लगेगा। जैसे ही हम, हमने उसमें से एयर बाहर निकाली विदाउट एनी पिन वगैरह कुछ मारने से नहीं, सिर्फ जहाँ से हम एयर उसके अंदर ब्लो कर रहे थे वहीं से छोड़ दिया, तो वापस क्या होगा, एयर उससे बाहर आएगी, तो उसका साइज वापस डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है, उसका साइज वापस डिक्रीज कर जाएगा। तो यहाँ क्या हो रहा है, साइज में चेंज हो रहा है। आपके पास एक बलून था, उसके अंदर आपने एयर फिल की, उससे उसका साइज इंक्रीज कर गया। जैसे आपने उसमें से एयर को वापस बाहर निकाला, रिलीज किया, तो उसका साइज वापस डिक्रीज कर गया। But, uh, in this kind of, uh, change we again got the same object, balloon वापस उसी शेप में आ गया और बलून ही अभी तक। So we can say this kind of change is reversible. On other hand, let's say we have the balloon and जब उसमें आपने एयर फिल की और उसका साइज जब इंक्रीज हो गया, उसके बाद अगर उसमें हम कोई पिन वगैरह अगर उसके अंदर मार देते हैं, जैसे हम बर्थडेज पे करते हैं टू ब्लास्ट इट, ठीक है, तो उस केस में वो बलून जो है क्या वो वापस उसी शेप में आ जाएगा जिस शेप में हमारे पास यहाँ था? The answer is no. So उस तरीके का जो चेंज होगा वो क्या होगा, Irreversible change. Again एक और एग्जांपल लेते हैं, taken plain paper, okay, and then, uh, उसको फोल्ड कीजिए और उससे कोई एक एरोप्लेन वगैरह बना लीजिए, ठीक है। Then after making that aeroplane and after some time when you unfold that paper, you got again the same size of paper. Okay, first of all take a paper and that then after that fold it in some shapes to make an aeroplane. Okay, fold कर रहे हैं, कट नहीं कर रहे, याद रखिएगा, we are just doing folding of this paper. We have a shape of paper particular size and just fold it. आपने बनाया ना क्लास में बहुत सारे प्लेन्स आप बनाते हो, ठीक है। तो जैसे ही हम ये पेपर को फोल्ड करके वेरियस अलग-अलग स्टेजेस पे फोल्ड करके और कोई प्लेन बना लें, and after unfolding this aeroplane what we got, after unfolding this, इसको जब हम अनफोल्ड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, we got the same paper again. That kind of change is reversible change. Okay, and on other hand if we cut this paper, अगर हमने ये जो पेपर लिया उसके ऊपर जो प्लेन का शेप था, व्हाटएवर शेप, अब यहाँ पे बनाना थोड़ा सा मुश्किल है, कुछ इस तरीके का ही होता है ना, ठीक है। अगर आपने ये शेप को सीजर लिया और कट कर लिया, ठीक है, then after cutting can we again get the same paper? No, क्योंकि अब तो इसका साइज ये परमानेंट हो गया, ठीक है। So this is, this type of change is called irreversible change, ठीक है। इसी तरीके से आप इनको भी स्टडी कर सकते हो। इनमें मैं आपको ये, अ, डो जो होता है, अ, that is the flour we kneading at our kitchen, जब हम खाना बनाने से पहले आटा जो है उसको गूंदते हैं, that is called dough kneading. Okay, so that is the dough, गूंदा हुआ आटा, ठीक है। सो उसमें क्या होता है, uh, while, uh, you can see your mother while she making chapati for you, she taking some dough and roll it, making a ball of that dough, ठीक है। एंड उसको जब, uh, उसको जब फ्लैटन किया जाता है टू मेक चपाती, तो वो उसको वापस रोल करके आप वापस ऐसा ही डो बना सकते हो। That is a reversible change. But once it cooked in the form of chapati, can we, uh, can we get back that dough? No, that is now cooked on the tawa, ठीक है। सो that is, uh, उस तरीके का जो that kind of change is called irreversible change. And the dough before cooking, the before taking it heat और before cooking the chapati, that dough is, dough can be reverse. Okay, then after incense stick, incense stick क्या होती है भी? अगरबत्ती, ठीक है, धूप वगैरह जो हम अगरबत्ती या धूप जो हम घर पे जलाते हैं।
This is while, uh, when we lighten up this incense stick, this start burning and, uh, starting to convert in ash, राख में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। That ash of that incense uh, incense, incense stick is a irreversible change. ठीक है, अगर हम इंसेंस स्टिक को लाइट अप करते हैं तो वो ऐश में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है एंड उससे हम क्या कहते हैं, एक irreversible change. Okay, then after curd का एग्जांपल लेते हैं। Take some hot milk, hot warm milk, lukewarm milk, ठीक है, एंड उस ल्यूक वार्म मिल्क में हम जब थोड़ा सा कर्ड ऐड कर देते हैं और उसको रख देते हैं ओवरनाइट में, वो कन्वर्ट हो जाता है कर्ड में। तो क्या हम कर्ड को वापस मिल्क में कन्वर्ट कर सकते हैं? No. So that is a irreversible change. ठीक है स्टूडेंट्स, कर्ड क्या है? एक इरिवर्सिबल चेंज है। ठीक है, so these are the few changes, those are reversible और irreversible in various stages I had explained you. अब चलते हैं, थोड़ा सा एक लेवल अप है आपकी बुक में, आ, थोड़ा ध्यान से समझिएगा, इसके लिए थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकली, अ, चीज़ों को देखना होता है, बट अगर आपने देखी है तो अच्छी बात है। अ, देखिए students, other ways to bring changes. अब ये चेंजेस का बेसिकली क्या है कि ये एप्लीकेशन है, जो हमने चेंजेस स्टडी किए हैं ना, रिवर्सिबल इरिवर्सिबल, तो हम इन चेंजेस से कुछ हेल्प भी ले सकते हैं। ठीक है, उनमें क्या होता है देखिए स्टूडेंट्स, अगर जो मेटल्स होते हैं लाइक आयरन वगैरह जो होते हैं ना, या अगर आप कहीं गोल्ड की बात करें, जैसे गोल्ड के ऑर्नामेंट्स आपने देखे होंगे, ठीक है, you had seen various gold ornaments, वो कैसे बनते हैं? गोल्ड के जो ऑर्नामेंट्स होते हैं, गोल्ड को पहले मेल्ट किया जाता है। मेल्ट करने के लिए क्या करते हैं, उसको हीटअप करते हैं विद स्पेसिफिक लाइट्स। ठीक है, लाइट्स मीन्स कुछ एक ऐसे, अ, फ्यूल्स होते हैं जिनको हम बर्न करते हैं और बर्न करके उनकी जो फ्लेम होती है उसको रेगुलेट किया जाता है। उस रेगुलेटेड फ्लेम की हेल्प से गोल्ड, जो एक्चुअल गोल्ड आता है ना, रॉ गोल्ड, उसको पहले मेल्ट करते हैं, उसको हीट करते रहते हैं, करते रहते हैं, then after एक पर्टिकुलर सर्टेन टेम्परेचर पे आके वो गोल्ड जो है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है ड्यू टू द फ्लेम। ठीक है, अब जब वो गोल्ड मेल्ट होना शुरू हो जाता है, उसको पर्टिकुलर कुछ ऐसे हमारे, हमारे पास मीन्स जो, अ, ज्वेलर्स होते हैं उनके पास, अ, कुछ ऐसे मॉल्ड होते हैं, वो मेल्टेड गोल्ड उनमें डाल देते हैं और जैसे ही वो गोल्ड, अ, कूल होता है, ठंडा होता है, तो वो उस, वो जो डिज़ाइंस होते हैं उनकी शेप ले लेते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया गोल्ड ऑर्नामेंट्स की बात। लेकिन आपकी बुक में जो दिया मैंने आपको क्यों बताया, because जो मेटल्स होते हैं ना उनको आप मेल्ट कर सकते हैं, अलग-अलग मेटल्स होते हैं वो सर्टेन टेम्परेचर पे मेल्ट हो जाते हैं। अब मैं आपको कह रहा हूँ कि सर्टेन टेम्परेचर पर मेल्ट होते हैं, तो it mean उन मेटल्स को हीट करना पड़ेगा कि वो उस सर्टेन टेम्परेचर को अचीव कर सके। ठीक है, 100 डिग्री प्लस के टेम्परेचर होते हैं, अब उसको इतना गर्म करो कि उसका टेम्परेचर इतना हो जाए जो उसको मेल्ट होने के लिए चाहिए, तो वहाँ पर उनको हम रीशेप कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू our requirement. इसके अलावा जो आपकी बुक में यहाँ पर जो ये एग्जाम्पल है, यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट दिया हुआ है। देखिए क्या होता है, these are the हॉय, एक नॉर्मल लैंग्वेज में इसको शायद फावड़ा बोल देते हैं, ठीक है। इनमें क्या होता है, ये एक वुडन हैंडल होता है, ये कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट में यूज़ होते हैं, ठीक है, या एग्रीकल्चर में, फार्म, फार्म वर्क में ये जो इक्विपमेंट्स है, इसके ऐसे बहुत से अलग-अलग पिक्स जो हैं वो आपकी बुक में दिए हुए हैं, ठीक है। So no, no, no need to worry, easily available tools होते हैं काफ़ी सारे जिनमें वुडन हैंडल लगा होता है। देखिए इसमें ये जो पीस है ये एक वुडन हैंडल है, क्या है, वुडन हैंडल, ठीक है। और ये क्या है, ये एक मेटल पीस होता है। मेटल पीस क्या हो सकता है, आयरन का हो सकता है, ठीक है। अब इस वुडन हैंडल को इस मेटल पीस से अटैच करने के लिए यहाँ पर पीछे एक आयरन का रिंग होता है, इसके एंड पे, इस मेटल पीस के एंड पे एक आयरन का रिंग होता है। इस रिंग का साइज जो होता है ना, वो इस वुडन पीस का ये जो हैंडल है, जो सर्कुलर हैंडल है, इसके साइज से थोड़ा छोटा बनाया जाता है। यस I repeat कि अगर मान लीजिए ये जो कैप मैं आपको शो कर रहा हूँ, ठीक है, ये इसका रिंग है और अगर ये इसका वो वुडन पीस है तो इस कैप के साइज को थोड़ा छोटा बनाया जाएगा इसके साइज से, ठीक है। इस रिंग को थोड़ा साइज में छोटा बनाया जाएगा इस मार्कर का जो ये साइज है, इस वुडन पीस का, अगर ये इसका वुडन हैंडल था ना तो इसके साइज से छोटा बनाया जाएगा। सो, सो स्ट्रेंज कि अगर ये साइज में छोटा बनाएँगे तो ये इस रिंग में फिट कैसे होगा, क्योंकि रिंग में फिट होने के लिए तो ये वाला जो साइज, ये जो इसका जो साइज है वुडन हैंडल का, वो इस रिंग से बड़ा होना चाहिए। तो इसको फिट कैसे करेंगे? सो, इसका प्रोसीजर ये होता है कि ये जो रिंग है इसको हम हीटअप करते हैं। हम मीन्स जो भी इसको फिट करेगा वो इसको क्या करते हैं, पहले हीटअप करते हैं। And due to giving heat this, इस मेटल का टेम्परेचर इतना रेज हो जाता है कि ये सॉफ्ट हो जाता है एंड ये जो हैंडल है ये इसके अंदर इजीली इंसर्ट हो जाता है। एंड जैसे ही ये हैंडल इसमें इंसर्ट होता है इसको हीट देना बंद कर देते हैं। उसके बाद जब ये मेटल का रिंग ठंडा होता है, कूल ऑफ होता है, तो ये वापस श्रिंक करना शुरू कर देता है। श्रिंक मतलब सिकुड़ना शुरू कर देता है और इस हैंडल को टाइटली ग्रिप कर लेता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जैसे ही मेटल को, किसी भी मेटल को अगर आप हीट प्रोवाइड करवाते हैं, क्या प्रोवाइड करवा रहे हैं हम? हीट, ठीक है। जैसे ही हमने हीट इस मेटल को प्रोवाइड करवाई, सो इट स्टार्टेड एक्सपेंडिंग। क्या हुआ? वो एक्सपेंड हो जाता है। कैसे? क्यों? मेटल को जब हम हीट करते हैं तो वो सॉफ्ट होता है और सॉफ्ट होके वो एक्सपेंड होना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे मेटल एक्सपेंड होता है तो उसमें हम ये वुडन हैंडल जो है वो इंसर्ट कर देते हैं। जैसे ही हमने हीटिंग देना बंद किया, यहाँ पे पहले क्या हो रहा था, मेटल एक्सपेंड हो रहा था, मीन्स फैल रहा था, ठीक है। और जैसे ही हमने हीट देना बंद किया तो ये वापस कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाएगा, सिकुड़ना शुरू हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, जो इसमें हैंडल लगाया था वो इसको टाइटली ग्रिप कर लेगा। सेम इसी थियोरी के ऊपर आपकी बुक में एक और एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक वुडन व्हील होता है, कार्ट्स के जो व्हील होते हैं ना, पुराने ज़माने में जो बुल कार्ट्स वगैरह होती थी ना, या हॉर्स कार्ट जो होते हैं, उनके जो व्हील होते हैं उनके ऊपर एक मेटल का रिंग उनके ऊपर चढ़ाया जाता है, ठीक है। तो वो मेटल रिंग जो है वो उस कार्ट व्हील के साइज से छोटा होता है। तो क्या करते हैं, अब वुड को तो हीटअप कर नहीं सकते, वुड बर्न आउट हो जाएगा, तो इसलिए उस मेटल रिंग को पहले हीटअप करते हैं। हीटअप करने से उसका साइज जो है वो एक्सपेंड हो जाता है एंड उसको उस जो वुडन व्हील है उसके ऊपर लगा दिया जाता है। एंड देन आफ्टर उसको जैसे हम ठंडा करते हैं तो उसका साइज श्रिंक होता है और वो उस व्हील को अच्छे से ग्रिप कर लेता है एंड उसके ऊपर हमेशा के लिए फिक्स रहता है। ये वुडन व्हील के ऊपर जो मेटल रिंग है ये क्यों लगाते हैं, ताकि जैसे जैसे वो सड़कों पे जब मूव करेंगे, रोड्स पे जो व्हील के थ्रू जो कार्ट व्हील मूव करेगी, तो मेटल रिंग जो है उसके पेरीफेरी के ऊपर जो रोड की कांटेक्ट में आएगी उसको एक एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। So this is all about this chapter. इस चैप्टर को स्टडी कीजिए। I had touched all the points in this chapter. ध्यान रखिएगा हर एक चीज़ को आपको इस सेंस में स्टडी करना है कि वो रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है। वो वापस हम उस ऑब्जेक्ट को गेट बैक कर सकते हैं जिसमें हमने चेंज किया है और नॉट, ठीक है। तो बहुत इजी चैप्टर है। Read this chapter. If you have any doubt then call me back, I am available. Okay students, thank you, thanks for watching, have a nice day.